Science का चैप्टर नंबर थ्री हम लोग पढ़ रहे थे, Metals एंड Non-Metals। इसका पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उसको देख लीजिएगा, पिन कमेंट में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। उसके बाद इस चैप्टर को आगे समझने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आपके बोर्ड्स के प्रिपरेशन के लिए ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स का वीडियोस DAV Guru पर अवेलेबल है। उनको देखने के लिए सिंपली आपको इस चैनल की PLAYLIST में जाना है, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे। यहां से आप अपनी क्लास के वीडियोस को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए, ताकि जब भी हम आपके क्लास का कोई भी नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। पिछले क्लास में हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को पढ़ लिया था। आज हम लोग पढ़ेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। कई तरह के फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होते हैं जिसके बारे में हम लोग स्टडी करके बता सकते हैं कि सामने वाला रखा गया सब्सटेंस मेटल है या नॉन मेटल है। इसीलिए जितने भी प्रॉपर्टीज़ को हम लोग पढ़ेंगे उसको आप अच्छे से समझिएगा। टाइटल है फिजिकल प्रॉपर्टीज़। इसमें हम लोग टोटल नाइन फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि सबसे पहला फिजिकल प्रॉपर्टी है फिजिकल स्टेट। हम लोग रखे गए एलिमेंट के फिजिकल स्टेट को देखकर बता सकते हैं कि ये एलिमेंट मेटल है या नॉन मेटल है। बताया गया है कि जितने भी मेटल होते हैं एक्सेप्ट मरकरी, यहाँ से आपको एक्सेप्शंस का आदत डाल लेना है। यहाँ पर हम लोग जो भी रूल्स पढ़ेंगे, जो भी फार्मूला पढ़ेंगे, जो भी नियम पढ़ेंगे, उसमें आपको एक ना एक एक्सेप्शन देखने को मिलेगा ही, और ये केमिस्ट्री का करवा सच है। ऑल मेटल्स मतलब सभी metals are solid at room temperature. हम लोग किसी भी मेटल को रूम टेम्परेचर पर रखेंगे तो वो सॉलिड स्टेट में ही रहेगा, बट एक्सेप्ट मरकरी, मतलब मरकरी को छोड़कर। अगर हम लोग मरकरी को रूम टेम्परेचर पर रखेंगे तो वो लिक्विड फॉर्म में होगा, लेकिन इसके बावजूद भी मरकरी एक मेटल है, नॉन मेटल नहीं है, आपको याद रखना है। Iron, copper, aluminium, gold, silver, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हो गए मेटल्स के। अगर आप इन सभी एलिमेंट्स को रूम टेम्परेचर पर रखेंगे तो आपको सॉलिड फॉर्म में ही देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं Non-Metals का। Non-Metals जो होते हैं वो सॉलिड स्टेट में भी पाए जा सकते हैं, लिक्विड स्टेट में भी या गैसियस स्टेट में भी। तीनों फॉर्म में Non-Metals पाए जा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए कार्बन हो गया, सल्फर हो गया, फॉस्फोरस हो गया और आयोडीन हो गया। ये सब कुछ ऐसे Non-Metals के एग्जाम्पल है जो कि सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं। ब्रोमाइन एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, और क्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये सब कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं Non-Metals के जो कि गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं। अब तक हम लोग जितना कुछ पढ़े उसको समराइज करके हम लोग बोल सकते हैं कि सभी मेटल्स सिर्फ मरकरी को छोड़ के सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, और मेटल्स के एग्जाम्पल भी दिए गए हैं जिसको आप अंडरलाइन करके याद रखिएगा। और जो Non-Metals होते हैं वो तीनों स्टेट में पाए जा सकते हैं, सॉलिड में भी, लिक्विड में भी और गैस में भी। सॉलिड फॉर्म में कौन-कौन रहता है?
कार्बन जो है वो सॉलिड फॉर्म में रहता है, सल्फर, फास्फोरस, आयोडीन ये सब कुछ एग्जाम्पल हो गए Non-Metals के जो कि सॉलिड फॉर्म में रहते हैं। उसके अलावा ब्रोमाइन जो है ये लिक्विड स्टेट में रहता है, पानी की तरह रहता है। और जो क्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ये सब कुछ ऐसे Non-Metals है जो कि गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं। एलिमेंट का दूसरा फिजिकल प्रॉपर्टी है melting point and boiling point. हम लोग एलिमेंट के मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट को देखकर भी डिसाइड कर सकते हैं कि वो एलिमेंट मेटल है या नॉन मेटल है। तो देखिए मेटल्स का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कैसा होता है ध्यान से समझिए, फिर हम लोग Non-Metals के बारे में भी देखेंगे। लेकिन उससे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि मेल्टिंग पॉइंट होता क्या है और बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है। देखिए नाम से ही पता चलता है, जितने टेम्परेचर पर कोई सब्सटेंस मेल्ट हो जाता है मतलब पिघल जाता है, उस टेम्परेचर को ही हम लोग बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट। उसी तरह से इसको भी हम लोग बोल सकते हैं क्या है, जितने टेम्परेचर पर कोई सब्सटेंस बॉयल होने लगता है मतलब उबलने लगता है, उसी टेम्परेचर को हम लोग कहेंगे बॉइलिंग पॉइंट। जितने भी मेटल्स होते हैं जनरली उनका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा होता है और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा होता है। एग्जाम्पल के लिए आयरन का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 1536 डिग्री सेल्सियस है, मतलब लोहे को हम लोग इतना टेम्परेचर पर रखेंगे तब वो मेल्ट होगा, तब वो पिघलेगा। और लोहे का बॉइलिंग पॉइंट की अगर हम लोग बात करें तो वो 3000 डिग्री सेल्सियस है, मतलब 3000 डिग्री सेल्सियस पर लोहा को हम लोग गर्म करेंगे तब वो उबलने लगेगा। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन आता है, कुछ ऐसे मेटल्स भी होते हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। अगर आप उसको रूम में भी रख देंगे ना तो वो मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए सीजियम एक ऐसा मेटेलिक सब्सटेंस है, एक ऐसा मेटल है जो कि सिर्फ 28.7 डिग्री सेल्सियस पर ही मेल्ट हो जाता है, पिघल जाता है। इसीलिए सीजियम को वैक्यूम पैक्ड बोरोसिलिकेट ग्लास में पैक करके रखा जाता है ताकि वो मेल्ट ना हो जाए। अब बात करते हैं Non-Metals की। Non-Metals जो होते हैं जनरली उनका मेल्टिंग पॉइंट भी कम होता है और बॉइलिंग पॉइंट भी कम होता है। बहुत कम टेम्परेचर पर वो मेल्ट कर जाते हैं और बॉयल कर जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए जो सल्फ़र है, सल्फ़र एक नॉन मेटल है, सल्फ़र का मेल्टिंग पॉइंट 119 डिग्री सेल्सियस होता है, इतने टेम्परेचर पर वो पिघल जाता है। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है, कुछ ऐसे Non-Metals भी होते हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, बिल्कुल मेटल के तरह। मेटल का मेल्टिंग पॉइंट कितना ज़्यादा था, आयरन का देखिए मेल्टिंग पॉइंट इतना था और बॉइलिंग पॉइंट इतना था। बिल्कुल उसी तरह कुछ ऐसे Non-Metals होते हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। एग्जाम्पल के लिए डायमंड। डायमंड एक ऐसा नॉन मेटल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट 3723 डिग्री सेल्सियस है। ये तो आयरन से भी ज़्यादा हो गया, मतलब आयरन से भी, लोहा से भी ज़्यादा टेम्परेचर पर हमें डायमंड को गर्म करना पड़ेगा तब ये पिघलेगा। अब तक जो कुछ भी पढ़े उसको समराइज़ कर लेते हैं। जो मेटल्स होते हैं उनका जनरली हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है और हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है। एग्जाम्पल के लिए आयरन का मेल्टिंग पॉइंट है 1536 डिग्री सेल्सियस और बॉइलिंग पॉइंट है 3000 डिग्री सेल्सियस। ये सब आपको याद रखना है।
कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं, ये एक्सेप्शन है, कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। एग्जाम्पल के लिए सीजियम, इसका मेल्टिंग पॉइंट सिर्फ 28.7 डिग्री होता है। Non-Metals का जनरली मेल्टिंग पॉइंट भी कम होता है और बॉइलिंग पॉइंट भी कम होता है। एग्जाम्पल के लिए सल्फर का मेल्टिंग पॉइंट 190 डिग्री सेल्सियस है, आपको फिगर याद रखना है। उसके, उसके बाद यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है जिसको आपको याद रखना है। डायमंड एक ऐसा नॉन मेटल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है, 3723 डिग्री सेल्सियस, ये फिगर भी आपको याद रखना है। तीन नंबर में जो फिजिकल प्रॉपर्टी है इसका नाम है डेंसिटी। डेंसिटी एक ऐसा फिजिकल प्रॉपर्टी है जिससे कि हमें पता चलता है कि एक मटेरियल का या एक सब्सटेंस के पार्टिकल्स कितने क्लोजली पैक्ड हैं या कितने लूजली पैक्ड है। और अच्छे से समझने के लिए हम दो अलग-अलग तरह के सब्सटेंस का फिगर बनाते हैं। ये हो गया पहला सब्सटेंस और ये हो गया दूसरा सब्सटेंस। पहले सब्सटेंस का जो पार्टिकल है एक दूसरे से बहुत दूर दूर में है और जो दूसरे सब्सटेंस का पार्टिकल है ये एक दूसरे से चिपके चिपके हैं। इन दोनों के बीच में गैपिंग बहुत कम है। तो इसी कारण से ये जो पहला मटेरियल हो गया, पहला सब्सटेंस हो गया, ये कम डेंसिटी वाला हो गया, इसका डेंसिटी बहुत कम है। और ये जो दूसरा सब्सटेंस है ये हाई डेंसिटी वाला हो गया, इसका डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। मेटल्स जो होते हैं जनरली इनका डेंसिटी बहुत ज़्यादा होता है, इसके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं। लेकिन जो Non-Metals होते हैं जनरली इनका लो डेंसिटी होता है, इनके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत दूर दूर में होते हैं। लेकिन यहाँ पर भी कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि सोडियम और पोटेशियम दोनों मेटल्स हैं लेकिन इनका डेंसिटी बहुत कम होता है। अभी हम लोग क्या पढ़े कि मेटल्स का डेंसिटी तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन सोडियम और पोटेशियम ऐसा मेटल है जिसका डेंसिटी बहुत कम होता है। इवन इन दोनों मेटल्स का डेंसिटी वैल्यू वाटर से भी कम है। मतलब अगर हम लोग एक ग्लास वाटर ले लें और एक ग्लास हम लोग सोडियम ले लें तो वाटर ज़्यादा भारी होगा और सोडियम कम भारी होगा, इसका वेट कम होगा क्योंकि ये कम डेंसिटी वाला है। और वाटर का वेट क्यों ज़्यादा होगा? क्योंकि ये ज़्यादा डेंसिटी वाला है। अगला फिजिकल प्रॉपर्टी है हार्डनेस। हार्डनेस को देखकर भी हम लोग बता सकते हैं कि कोई एलिमेंट मेटल है या नॉन मेटल है। अधिकतर मेटल्स जो होते हैं ना वो बहुत हार्ड होते हैं, बहुत कठोर होते हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रेशर को झेल सकते हैं और ये टूटते भी नहीं हैं। लेकिन जो Non-Metals होते हैं जनरली हार्ड नहीं होते हैं, ये ब्रिटल होते हैं और अगर हम लोग इस पर प्रेशर लगाएंगे या हथौड़ी से पीटेंगे तो ये आसानी से टुकड़ों में बट जाएंगे, ये टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे फटाक से। अगेन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है, सोडियम और पोटेशियम दो ऐसे मेटल्स हैं जो कि हार्ड नहीं होते हैं, ये बहुत सॉफ्ट होते हैं। अभी हम लोग क्या देखें कि मेटल्स तो हार्ड होते हैं, ये बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, लेकिन सोडियम और सोडियम और पोटेशियम ऐसा मेटल है जो कि हार्ड नहीं होता है और इसको हम लोग नाइफ से, चाकू से या रेजर ब्लेड से भी आसानी से काट सकते हैं। आप यूट्यूब पे वीडियो देखिएगा सोडियम को आपको चाकू से काट कर दिखाएगा। ऑन द अदर हैंड एक ऐसा नॉन मेटल भी है जो कि मेटल जैसा बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, जिसका नाम है डायमंड। डायमंड एक नॉन मेटेलिक सब्सटेंस है और ये कार्बन का ही एक फॉर्म है, कार्बन का ही एक रूप है और ये दुनिया का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है। ये नॉन मेटल है फिर भी सबसे ज़्यादा हार्ड है। लेकिन अभी हम लोग क्या पढ़े थे कि जो Non-Metals होते हैं जनरली हार्ड नहीं होते हैं, ये सॉफ्ट होते हैं। जल्दी से इसको समराइज़ कर लेते हैं। अधिकतर मेटल्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रेशर को झेल सकते हैं और टूटते भी नहीं है। लेकिन जो Non-Metals होते हैं ये हार्ड नहीं होते हैं, ये ब्रिटल होते हैं, मतलब आसानी से टूट जाते हैं अगर हम लोग इसको हैमर करेंगे तो। यहाँ पर दोनों के एक्सेप्शन का बात किया गया है। सोडियम और पोटेशियम ऐसे मेटल्स हैं जो कि हार्ड होने के बजाय सॉफ्ट होते हैं, और कार्बन, आ, कार्बन का ही एक रूप डायमंड एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि सॉफ्ट होने के बजाय बहुत हार्ड होता है और इवन ये दुनिया का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस भी है। एक्टिविटी नंबर वन में हमें आयोडीन के बारे में बताया गया है जो कि नॉन मेटेलिक है और इसी कारण से ये हार्ड नहीं होता है। चेक करने के लिए आप छोटा सा एक्टिविटी कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली आयोडीन का क्रिस्टल लेना है और उसको डस्टर से तोड़ना है। आप देखेंगे कि आयोडीन का क्रिस्टल आसानी से छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाता है। ऐसा आप शुगर के साथ भी कर सकते हैं। शुगर का आप एक क्यूब लीजिएगा और उसके ऊपर डस्टर से मारिएगा तो ये भी छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाएगा। इससे हमें पता चलता है कि आयोडीन और शुगर दोनों नॉन मेटेलिक है और ऊपर से ये ब्रिटल है, मतलब ये हार्ड नहीं है, आसानी से टूट जाता है। पाँच नंबर वाला फिजिकल प्रॉपर्टी है लस्टर। लस्टर का मतलब होता है चमक। जो मेटल्स होते हैं जनरली उनका शाइनिंग सरफेस होता है, ये बहुत चमकदार होते हैं। This is known as metallic lustre और इस चमक को हम लोग मेटेलिक लस्टर कहते हैं। लेकिन जो Non-Metals होते हैं जनरली डल अपीयरेंस वाले होते हैं, मतलब ये चमकदार नहीं होते हैं और चमकदार नहीं होने के कारण हम लोग इनको नॉन लस्ट्रस भी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है। आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटेलिक सब्सटेंस है जो कि नॉन मेटेलिक होने के बाद भी इसमें नेचुरल लस्टर होता है, मतलब ये चमकदार होता है। अभी हम लोग क्या पढ़ें कि जितने भी Non-Metals होते हैं वो चमकदार नहीं होते, उनका डल अपीयरेंस होता है, लेकिन आयोडीन चमकदार होता है। डू you know में बताया गया है कि मेटल्स जो होते हैं वो अपना चमक धीरे-धीरे खो देते हैं अगर हम लोग उसको एयर में खुला छोड़ देते हैं तो। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है कि जो मेटल्स होते हैं वो अलग-अलग गैसेस के साथ रिएक्ट करने लगते हैं जो कि एयर में प्रेजेंट होता है, और इसी कारण से उसके ऊपर एक पतला सा लेयर जम जाता है। लेयर कई तरह के हो सकते हैं, उसके ऊपर ऑक्साइड लेयर भी जम सकता है, कार्बोनेट लेयर भी जम सकता है या सल्फाइड लेयर भी जम सकता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मार्क करके याद कर लीजिएगा। मेटल्स जो होते हैं उनका शाइनिंग सरफेस होता है और इस शाइन को, इस चमक को हम लोग मेटेलिक लस्टर कहते हैं। लेकिन जो Non-Metals होते हैं जनरली डल अपीयरेंस वाले होते हैं, ये चमकते नहीं हैं और इसी कारण से इसको हम लोग नॉन लस्ट्रस बोलते हैं। यहाँ पर एक एक्सेप्शन है जिसका नाम आपको याद रखना है, आयोडीन।
आयोडीन नॉन मेटल है, फिर भी ये चमकदार होता है। अगला फिजिकल प्रॉपर्टी है मेलिएबिलिटी। ये जो प्रॉपर्टी है इसको ध्यान से समझिएगा। जितने भी मेटल्स होते हैं अक्सर मेलेबल होते हैं, मतलब इसको हम लोग हैमर करके हथौड़ी से कूट कूट के इसको हम लोग पतले शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं और ये टूटेगा भी नहीं। जैसे कि यहाँ पर फिगर में दिखाया गया है, एक मेटल रखा गया है और उस पर हथौड़ी से पीटा जा रहा है। पीटने के बाद ये पतले शीट में कन्वर्ट हो जाएगा, पूरा पतला चादर बन जाएगा, लेकिन टूटेगा नहीं। लेकिन जितने भी Non-Metals होते हैं ये नॉन मेलेबल होते हैं, ये मेलेबल नहीं होता है। अगर हम लोग किसी नॉन मेटल को पकड़कर ऊपर से पीटेंगे तो ये टूट जाएगा, ऐसा नहीं कि ये शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसा सिर्फ मेटल्स के साथ होता है। Non-Metals को हैमर करके हम लोग उसको शीट में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये ब्रिटल होते हैं। अगर हम लोग इसका हैमरिंग करेंगे तो ये आसानी से टुकड़ों में बट जाएगा, ये टूट जाएगा और ये शीट में कन्वर्ट नहीं होगा। इस वाले एक्टिविटी में कहा गया है कि हमें एक जिंक का टुकड़ा लेना है और उस पर धीरे धीरे हैमरिंग करना है, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है। हम लोग हथौड़ी से जब ठोकेंगे तो हमें पता चलेगा कि वो स्प्रेड होने लगता है, वो फैलने लगता है और पतला होने लगता है और ये टूटता भी नहीं है, मतलब ये एक पतले शीट में कन्वर्ट किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिंक का जो मेटल हम लोग लिए, मतलब जिंक का जो टुकड़ा हम लोग लिए वो एक्चुअल में एक मेटल है। इससे ये प्रूव हो जाता है क्योंकि हमने मेटल के बारे में पढ़ा था कि metals are malleable, metals malleable होते हैं और इसको पीट पीट कर हैमर करके हम लोग आसानी से शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं और ये टूटेगा भी नहीं। अगला प्रॉपर्टी है डक्टिलिटी। डक्टिलिटी एक ऐसा प्रॉपर्टी है, अगर किसी एलिमेंट में डक्टिलिटी है इसका मतलब ये हुआ कि उसको खींच कर हम लोग बहुत लंबा तार बना सकते हैं और वो टूटेगा भी नहीं। जैसे हम लोग पिछले वाले प्रॉपर्टी में क्या देखें कि हम लोग हैमर करके उसको बड़ा सा शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसी तरह डक्टिलिटी अगर किसी सब्सटेंस में, किसी एलिमेंट में होगा तो उसको खींच कर हम लोग बहुत लंबा तार बना पाएंगे। जो मेटल्स होते हैं वो हाईली डक्टाइल होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा डक्टिलिटी होता है और उसको खींच कर हम लोग पतला पतला वायर बना सकते हैं। इसी प्रॉपर्टी को मेटल का डक्टिलिटी कहा जाता है। कॉपर, एल्यूमिनियम, आयरन, ये सब कुछ ऐसे मेटल्स हैं जिसको खींच खींच कर हम लोग वायर बना लेते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स में। हम लोग बिजली का जितना भी काम करते हैं उसमें इस वाले वायर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा नेट डोर्स बनाने में, जो जालीदार दरवाज़ा होता है उसको बनाने में भी इन्हीं मेटल्स का इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा मेशेस में, जैसे कि जब बचपन में स्कूल जाते होंगे तो जो रिक्शा जाता था उसमें आप देखते होंगे ऐसे ऐसे करके जाली बना था, इसी में उंगली डाल के हम लोग पकड़ के जाते थे। तो वो सब बनाने के लिए इसी मेटल का इस्तेमाल किया जाता है। पहले उसको खींच के मोटा मोटा वायर बनाया जाता है और उसके बाद उसी का मेश बनाकर हम लोग जगह जगह पर इस्तेमाल करते हैं। Non-Metals जो होते हैं वो जनरली डक्टाइल नहीं होते हैं, दे आर नॉट डक्टाइल। इसका मतलब ये हुआ कि उसको खींचकर हम लोग वायर में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए डायमंड जो होता है, डायमंड नॉन मेटेलिक होता है। डायमंड पर अगर आप फोर्स लगाएंगे, इसको खींचने की कोशिश करेंगे तो ये दो टुकड़ों में बट जाएगा, लेकिन ये वायर में कन्वर्ट नहीं होगा। इससे पता चलता है कि डायमंड एक नॉन मेटेलिक सब्सटेंस है। इस वाले डू यू नो में दो बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट बताया गया है। पहले पॉइंट में कहा जा रहा है कि गोल्ड और सिल्वर जो होते हैं हाईली मेलेबल होते हैं, मतलब इसको हम लोग बहुत पतले शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। गोल्ड जो होता है वो बहुत पतले फॉइल में कन्वर्ट किया जा सकता है और उस फॉइल का थिकनेस जो होता है ना वो two into ten to the power of minus five millimetre तक हो सकता है। कितना होता है पता है? यहाँ से लेकर यहाँ तक लगभग टू मिलीमीटर हो गया और इसको हमें ten to the power minus five से मल्टीप्लाई करना है, या हम लोग टेन टू द पावर फाइव से डिवाइड भी कर सकते हैं, मतलब हमें एक लाख से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर आप इस लेंथ में एक लाख से डिवाइड करेंगे, इसको एक लाख भाग में बांटेंगे तो एक भाग कितना पतला होगा सोचिए, उतना पतला गोल्ड का फॉइल हम लोग बना सकते हैं उसको पीट पीट कर। दूसरे पॉइंट में बताया गया है कि गोल्ड सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल भी है। हम लोग दो किलोमीटर लंबा वायर खींच सकते हैं सिर्फ एक ग्राम गोल्ड से। एक ग्राम गोल्ड कितना हल्का होगा सोचिए, इससे दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है अगर हम लोग उसको खींचना शुरू करें तो। डक्टिलिटी का डेफिनेशन आपसे पूछा जा सकता है, आप इसको अंडरलाइन करके याद कर लीजिएगा। और कौन-कौन से मेटल्स है जिसमें कि डक्टिलिटी होता है और उसी कारण से हम लोग उसका वायर बनाकर यूज़ करते हैं, उसका भी नाम आप याद रखिएगा। पहला है कॉपर, दूसरा है एल्यूमिनियम और तीसरा है आयरन। Non-Metals से हम लोग वायर नहीं बना सकते हैं, क्यों? इसका रीज़न भी पूछा जा सकता है। Non-Metals जो होते हैं वो नॉन डक्टाइल होते हैं, मतलब अगर हम लोग उसको खींचेंगे तो तार बनेगा ही नहीं, वो टूट जाएगा। अगला प्रॉपर्टी है टेंसाइल स्ट्रेंथ। जिस एलिमेंट का टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है वो बहुत बड़े लोड को आसानी से झेल सकता है और टूटता भी नहीं है। लेकिन जिस एलिमेंट का टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होता है वो छोटे से लोड पर ही टूट जाता है, वो बड़े लोड को झेल ही नहीं सकता है। वही चीज़ यहाँ पर बताया भी गया है कि टेंसाइल स्ट्रेंथ एक ऐसा प्रॉपर्टी होता है जिसके कारण कोई सब्सटेंस बहुत बड़े लोड को झेल सकते हैं बिना टूटे। जो मेटल्स होते हैं वो हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ वाले होते हैं क्योंकि उसमें डक्टिलिटी भी होता है और मेलेबिलिटी भी होता है, इसके कारण से वो बहुत बड़े लोड को बिना टूटे झेल सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग Non-Metals की बात करें तो जनरली इनमें हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ नहीं पाया जाता है, मतलब ये ज़्यादा लोड को नहीं झेल सकते हैं, लेकिन एक्सेप्ट कार्बन फाइबर, यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है। कार्बन फाइबर बहुत पतला होता है लेकिन ये बहुत बड़े लोड को भी आसानी से झेल सकता है। इवन कार्बन फाइबर का अगर एक पतला सा वाल अगर सामने खड़ा कर दिया जाए तो ये बुलेट को भी रोक सकता है। कार्बन फाइबर एक डेवलपिंग टेक्नोलॉजी है, अब इस पर काम चल रहा है। एक समय ऐसा आएगा कि बहुत सारा चीज़ हमें कार्बन फाइबर का बना हुआ मिलेगा जो कि आसानी से टूटेगा ही नहीं। टेंसाइल स्ट्रेंथ का डेफिनेशन आप याद रखिएगा, आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना होगा और इस एक्सेप्शन के बारे में याद रखिएगा जो कि है कार्बन फाइबर।
अब हमें कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ना है। कंडक्टिविटी क्या होता है ये हमें इसके डेफिनेशन से पता चलेगा। The ability of a material to transfer heat energy और electrical current from one point to another is taken as an indicator of its conductivity. अगर एक मटेरियल है और उसके एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल करंट का ट्रांसफ़र हो पा रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें कंडक्टिविटी है। It can conduct heat energy and electrical current both. इसके डेफिनेशन के हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं कि कंडक्टिविटी दो तरह का हो सकता है। एक होता है थर्मल कंडक्टिविटी और एक होता है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। अब हमें दोनों तरह के कंडक्टिविटी को एक एक करके डिटेल में पढ़ना है। थर्मल कंडक्टिविटी का डेफिनेशन कहता है the thermal conductivity of a material is a measure of the ease with which heat energy can flow through it. मतलब थर्मल कंडक्टिविटी किसी मटेरियल का ऐसा प्रॉपर्टी है जिससे हमें पता चलता है कि उस मटेरियल से होकर हीट एनर्जी कितने आसानी से फ्लो कर सकता है। अगर किसी मटेरियल से होकर हीट एनर्जी आसानी से फ्लो कर जाता है तो हम लोग कहेंगे कि ये मटेरियल बहुत अच्छा थर्मल कंडक्टर है। लेकिन अगर किसी मटेरियल से होकर हीट एनर्जी फ्लो नहीं कर पाता है तो हम लोग कहेंगे कि ये अच्छा थर्मल कंडक्टर नहीं है। थर्मल कंडक्टिविटी को और बेहतर तरीके से समझने के लिए हम लोग एक्टिविटी नंबर थ्री कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपको एक हॉट वाटर का बीकर लेना है और उसमें आपको आयरन रॉड डालना है। लोहे का एक रॉड जब आप गर्म पानी में डालेंगे तो कुछ समय के बाद आपको यहाँ पर भी गर्मी फील होने लगेगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो लोहा का रॉड हम लोग लिए थे ना, ये बहुत अच्छा थर्मल कंडक्टर है। ये आसानी से हीट को इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ट्रांसपोर्ट कर दिया, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुंचा दिया। इसी ऑब्जर्वेशन के बारे में हमें यहाँ पर बताया गया है। इस एक्टिविटी से पता चलता है कि मेटल्स जो होते हैं ना, वो ईजिली हीट एनर्जी को कंडक्ट कर सकते हैं एक पॉइंट से लेकर दूसरे पॉइंट तक। इसीलिए मेटल्स को गुड थर्मल कंडक्टर्स माना जाता है। और मेटल्स के इसी प्रॉपर्टी के कारण हम लोग बहुत सारे मेटल्स का इस्तेमाल भी करते हैं, जैसे कि कॉपर हो गया, आयरन हो गया। इन सब मेटल्स का इस्तेमाल हम लोग करते हैं कुकिंग यूटेंसिल्स को बनाने के लिए और वाटर बॉयलर्स को बनाने के लिए। जो खाना बनाने वाला बर्तन होता है हम लोग अक्सर कॉपर का बनाते हैं या आयरन का बनाते हैं, क्योंकि अगर हमें खाना बनाना है तो बर्तन को गर्म होना पड़ेगा। हम लोग आग यहाँ पे जलाएंगे तो पूरा बर्तन अगर गर्म नहीं होगा तो खाना नहीं पक पाएगा। इसीलिए हम लोग ऐसे मटेरियल का यूज़ करते हैं जो कि थर्मल कंडक्टिव हो, मतलब हम लोग जो यहाँ पर हीट दे रहे हैं उसको पूरे बर्तन में फैला सके। कंडक्टिविटी का दूसरा टाइप है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। इसके बारे में भी हम लोग डेफिनेशन से समझ सकते हैं। The electrical conductivity of a material is a measure of its ease with which electric current can flow through it. मतलब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसी मटेरियल का वो प्रॉपर्टी है जिससे हमें पता चलता है कि उससे होकर इलेक्ट्रिक करंट कितने आसानी से फ्लो कर सकता है। अगर एक मटेरियल से होकर इलेक्ट्रिक करंट आसानी से फ्लो कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये मटेरियल बहुत अच्छा इलेक्ट्रिक कंडक्टर है।
अगर एक मटेरियल से होकर इलेक्ट्रिक करंट आसानी से फ्लो नहीं कर पा रहा है तो हम लोग कहेंगे कि ये अच्छा इलेक्ट्रिक कंडक्टर नहीं है। कॉपर का जो वायर होता है वो बहुत अच्छा इलेक्ट्रिक का कंडक्टर होता है, ये आसानी से करंट को अपने से होकर पास करने देता है। उसी को हम लोग एक्टिविटी नंबर फोर के थ्रू समझ सकते हैं। इस एक्टिविटी में हमें बैटरी के दोनों टर्मिनल के साथ एक बल्ब को कनेक्ट कर देना है यूजिंग द कॉपर वायर्स. हमें कॉपर के तार के साथ बल्ब को जोड़ देना है बैटरी के दोनों टर्मिनल के साथ। जब आप ऐसा करेंगे तो बल्ब जलने लगेगा। इससे ये प्रूफ होता है कि कॉपर का जो वायर है ये आसानी से इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवा सकता है। अगर आप कॉपर वायर के जगह पे एल्यूमिनियम वायर यूज़ करते तो भी बल्ब जलेगा, अगर आप सिल्वर का वायर यूज़ करेंगे तो भी बल्ब जलेगा, आयरन का वायर यूज़ करेंगे तो भी बल्ब जलेगा। इससे हमें पता चलता है कि जितने भी मेटल्स होते हैं ना वो बहुत अच्छे इलेक्ट्रिकल कंडक्टर होते हैं, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को अपने से होकर फ्लो करवा सकते हैं। बस वही चीज़ हमें यहाँ पर बताया भी गया है। इस एक्टिविटी से हमें पता चलता है कि जितने भी मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। इलेक्ट्रिक करंट को मेटल अपने से होकर आसानी से फ्लो करने देते हैं। मेटल्स के इसी प्रॉपर्टी के कारण हम लोग मेटल वायर का इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स में। घर में जितना भी बिजली का काम होता है उसमें हम लोग मेटल का वायर ही लगाते हैं और स्पेशली कॉपर वायर्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कॉपर का जो वायर होता है ना ये बहुत ईजिली फ्लो करने देता है इलेक्ट्रिक करंट को। यहाँ तक पढ़ने के बाद हमें पता चला कि जो मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी होते हैं और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी होते हैं। उनसे होकर हीट भी आसानी से फ्लो कर सकता है और इलेक्ट्रिसिटी भी आसानी से फ्लो कर सकता है। लेकिन Non-Metals का क्या? Non-Metals जो होते हैं generally poor conductors of heat और इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। नॉन मेटल से होकर हीट भी फ्लो नहीं कर सकता है और इलेक्ट्रिसिटी भी फ्लो नहीं कर सकता है। अधिकतर Non-Metals नॉन कंडक्टर्स होते हैं और नॉन कंडक्टर्स को हम लोग इंसुलेटर भी कहते हैं। जो अपने से होकर हीट को और इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो नहीं होने देगा उसको हम लोग इंसुलेटर कहेंगे। इसका दो एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं, एक है सल्फर और एक है सिलिकॉन। ये दोनों अपने से होकर हीट को भी फ्लो नहीं होने देता है और इलेक्ट्रिसिटी को भी फ्लो नहीं होने देता है। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन आता है। ग्रेफाइट नाम का एक नॉन मेटल है जो कि कार्बन का ही एक रूप है और ये बहुत अच्छा कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। इससे होकर करंट आसानी से फ्लो कर सकता है और इसका इस्तेमाल हम लोग बैटरीज में भी करते हैं। अभी हम लोग पढ़े थे ना कि जो Non-Metals होते हैं वो poor conductor of heat and electricity होते हैं, लेकिन ग्रेफाइट एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि नॉन मेटल होने के बाद भी एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। इस वाले डू you know में बताया गया है कि सिल्वर हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का बहुत अच्छा कंडक्टर है और इसके बाद दो नंबर पर आता है कॉपर और तीन नंबर पर आता है एल्यूमिनियम। और सभी मेटल्स में से मरकरी एक ऐसा मेटल है जो कि सबसे बुरा conductor of heat and electricity है। मतलब मरकरी मेटल तो है लेकिन ये अपने से होकर हीट और इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो होने नहीं देता है। एक चीज़ यहाँ पर और समझने वाला है, अभी हम लोग पढ़े कि सिल्वर बहुत अच्छा हीट का भी कंडक्टर है और इलेक्ट्रिसिटी का भी कंडक्टर है, तो हम लोग सिल्वर का बर्तन और सिल्वर का वायर क्यों यूज़ नहीं करते हैं? हम लोग ऐसा इसीलिए नहीं करते हैं क्योंकि सिल्वर बहुत ज़्यादा कॉस्टली है।
इसीलिए हम लोग सिल्वर के जगह पर कॉपर का यूज़ करते हैं, या तो कॉपर का वायर और कॉपर का बर्तन, या तो एल्यूमिनियम का वायर और एल्यूमिनियम का बर्तन, क्योंकि ये सब कम कॉस्टली है सिल्वर के मुकाबले। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को फटक से अंडरलाइन कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको कंडक्टिविटी का डेफिनेशन याद रखना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको पूरा अंडरलाइन करके याद कर लेना है। कंडक्टिविटी दो तरह का हो सकता है, एक होता है थर्मल कंडक्टिविटी और एक होता है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। थर्मल कंडक्टिविटी का डेफिनेशन ये पूरा आपको याद रखना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का डेफिनेशन आपको ये पूरा याद रखना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। उसके बाद आपको ये भी याद रखना है कि जितने भी मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी होते हैं और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी होते हैं। लेकिन जो Non-Metals होते हैं ये poor conductor of heat and electricity होते हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है जिसका नाम है ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट होता है ना, ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, इससे होकर बिजली आसानी से क्रॉस कर सकती है और इसका इस्तेमाल हम लोग बैटरीज में करते हैं। अब हमें 10 नंबर में जिस फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ना है उसका नाम है सोनोरसिटी। सोनोरसिटी एक ऐसा फिजिकल प्रॉपर्टी है जिसके कारण कोई मटेरियल साउंड प्रोड्यूस कर सकता है। अगर एक मटेरियल साउंड प्रोड्यूस कर रहा है इसका मतलब ये हुआ कि इसमें सोनोरसिटी है। अगर एक मटेरियल साउंड प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें सोनोरसिटी नहीं है। सोनोरसिटी को और बेहतर तरीके से समझने के लिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है। जब हम लोग मेटल के एक टुकड़े को किसी चीज़ से स्ट्राइक करते हैं, किसी चीज़ से मारते हैं, तो उससे रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस होता है। मेटल्स के इसी प्रॉपर्टी को हम लोग सोनोरसिटी कहते हैं और मेटल्स को इसी कारण से सोनोरस कहा जाता है, क्योंकि मेटल साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं इसीलिए उनको सोनोरस कहा जाता है। It is due to this property that metals are used for making bells. और मेटल्स के इसी प्रॉपर्टी के कारण उनका इस्तेमाल हम लोग बेल्स बनाने के लिए करते हैं, घंटी बनाने के लिए करते हैं। Non-Metals are non sonorous, मतलब जो Non-Metals होते हैं वो साउंड को प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। अब आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि घंटी बनाने के लिए हम लोग मेटल्स का ही इस्तेमाल क्यों करते हैं, Non-Metals में क्या बुराई है? तो Non-Metals जो होते हैं ना वो साउंड प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएंगे। अगर आप लकड़ी का घंटी बनाना चाहेंगे तो क्या आवाज़ करेगा? नहीं करेगा ना। इसीलिए हम लोग मेटल्स का ही इस्तेमाल करते हैं बेल्स को बनाने के लिए। यहाँ पर आप सोनोरसिटी के डेफिनेशन को मार्क कर लीजिएगा, आपसे इसका डेफिनेशन पूछा जा सकता है। और कौन सोनरस होता है, मेटल्स या Non-Metals, ये भी आपको याद रखना है। आपको याद रखना है कि मेटल्स सोनरस होते हैं और जो Non-Metals होते हैं वो नॉन सोनरस होते हैं। अब तक हमने टोटल 10 फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा और इन्हीं फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कोई भी एलिमेंट मेटल है या नॉन मेटल है। It is on the basis of these difference in their physical properties that one can distinguish between metals from non-metals. इन्हीं फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर हम लोग मेटल्स और Non-Metals को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, उसमें डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। These difference in their properties have been summarized in table 1 और इन्हीं डिफरेंस को इस टेबल में समराइज करके हमें दे दिया गया है। अब तक हम लोग जितना कुछ पढ़े ना, अगर आप उसको समराइज़ करके याद रखना चाहते हैं तो आप इस वाले टेबल को अच्छे से समझकर याद कर लीजिएगा। इस वाले टेबल में तीन कॉलम है, जिसमें कि सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया गया है, जितने भी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमने पढ़ा। इस साइड में मेटल के बारे में बताया गया है कि मेटल का कैसा प्रॉपर्टी होता है और इस साइड में नॉन मेटल के बारे में बताया गया है कि इसका कैसा प्रॉपर्टी होता है। सबसे पहले हमने फिजिकल स्टेट के बारे में पढ़ा था। हमने देखा था कि जितने भी मेटल्स होते हैं वो सॉलिड स्टेट में रहते हैं, एक्सेप्ट मरकरी। मरकरी जो है वो लिक्विड स्टेट में रहता है। लेकिन जो Non-Metals होते हैं वो तीनों स्टेट में रह सकते हैं, सॉलिड स्टेट में भी, लिक्विड में भी और गैस स्टेट में भी। उसके बाद हमने मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पढ़ा था। मेटल्स के बारे में हमने देखा था कि जितने भी मेटल्स होते हैं उनका हाई मेल्टिंग पॉइंट और हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन था। सीजियम एक ऐसा मेटल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है, रूम टेम्परेचर पर ही वो मेल्ट हो जाता है। और Non-Metals के बारे में हमने पढ़ा था कि इनका जनरली लो मेल्टिंग पॉइंट होता है और लो बॉइलिंग पॉइंट होता है, बहुत कम टेम्परेचर पर ही Non-Metals बॉयल हो जाते हैं और मेल्ट हो जाते हैं। उसके बाद हमने डेंसिटी के बारे में पढ़ा था। जो मेटल्स होते हैं जनरली उनका डेंसिटी बहुत ज़्यादा होता है और जो Non-Metals होते हैं जनरली उनका डेंसिटी बहुत कम होता है। उसके बाद हमने हार्डनेस के बारे में पढ़ा था। जो मेटल्स होते हैं जनरली बहुत हार्ड होते हैं, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है। सोडियम और पोटेशियम दो ऐसा मेटल है जो कि बहुत सॉफ्ट होता है, हम लोग चाकू से भी काट सकते हैं। और जो Non-Metals होते हैं जनरली हार्ड नहीं होते हैं, लेकिन डायमंड एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि बहुत हार्ड होता है। फिर हमने लस्टर के बारे में पढ़ा था, मतलब चमक। मेटल्स जो होते हैं वो चमकीले होते हैं, उनमें नेचुरल शाइन होता है, लेकिन जो Non-Metals होते हैं वो डल अपीयरेंस वाले होते हैं, ये चमकदार नहीं होते हैं। फिर हमने मेलिएबिलिटी और डक्टिलिटी के बारे में पढ़ा था। ये हमने दोनों अलग-अलग पॉइंट्स में पढ़ा था, लेकिन इस टेबल में एक ही पॉइंट में दोनों को दे दिया गया है, इसलिए टोटल नाइन ही है। मेटल्स के बारे में हमने पढ़ा था कि मेटल्स मेलेबल भी होते हैं और डक्टाइल भी होते हैं, लेकिन Non-Metals जो होते हैं वो मेलेबल भी नहीं होते हैं और डक्टाइल भी नहीं होते हैं। अगर इनको हम लोग पीटेंगे तो ये आसानी से टूट जाएंगे क्योंकि ये ब्रिटल होते हैं। उसके बाद हमने टेंसाइल स्ट्रेंथ के बारे में पढ़ा था। मेटल्स का टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होता है, ये बहुत ज़्यादा लोड को झेल सकते हैं, लेकिन जो Non-Metals होते हैं इनका टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत कम होता है, ये बहुत कम लोड को ही झेल सकते हैं। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, जो कार्बन फाइबर है ये बहुत ज़्यादा लोड को झेल सकता है, इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होता है। फिर हमने थर्मल और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा था। जो मेटल्स होते हैं वो गुड थर्मल और गुड इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स होते हैं, लेकिन जो Non-Metals होते हैं वो नॉन कंडक्टर्स होते हैं, जिसको हम लोग इंसुलेटर भी कहते हैं। लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शन है, जो ग्रेफाइट है ये नॉन मेटल है फिर भी गुड कंडक्टर है, ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। सबसे अंतिम में हमने सोनोसिटी के बारे में पढ़ा, मतलब साउंड प्रोड्यूस करने का एबिलिटी। जो मेटल्स होते हैं वो सोनरस होते हैं, ये साउंड को प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन जो Non-Metals होते हैं ये सोनरस नहीं होते हैं, ये साउंड को प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। इसके बाद के टॉपिक्स को हम लोग पार्ट थ्री में पढ़ना शुरू करेंगे। अगर आपको इसका पार्ट थ्री भी चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब तक आपके साइंस के जितने भी चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोस को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।